आलू के कुरकुरे चिप्स सभी को पसंद होते हैं, बच्चे हों या बड़े हों, और ढेर सारे चिप्स अगर घर में मिल जाएं तो बात ही क्या। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निरुपमा और मेरी किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लाई हूं आपके लिए Instant Aloo Chips. इसे आपको धूप में सुखाने की ज़रूरत नहीं है, उबालने की ज़रूरत नहीं है। पाँच मिनट में इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं और बहुत ही कुरकुरे बनते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। आलू के चिप्स बनाने के लिए मैंने आलू लिए हैं मीडियम साइज़ के। आलूओं को धो के साफ़ कर लिया है और इसे अब छीलेंगे। तो सारे आलू मैं छील लूँगी और छीलने के बाद इसे हम पानी में रखेंगे। तो पानी में इसे रखना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये काले पड़ जाते हैं। तो सारे आलूओं को मैंने पानी में इस तरह से डुबो दिया है। अब इसके हम चिप्स तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने एक ये चिप्स का सांचा लिया है, ये Market में आसानी से मिल जाता है। तो इस तरह से इसमें घिसते हुए आलू के चिप्स तैयार करेंगे। तो अब मैं सारे आलूओं को पतले पतले स्लाइस में काट लूँगी इस तरह से। अब आलू की स्लाइस को दो से तीन बार हम पानी में निकालेंगे, मतलब पानी में हम धोएंगे इसे और बिल्कुल साफ़ कर लेंगे। इसमें स्टार्च बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो ये आलू की जो स्लाइस है ये बिल्कुल साफ़ होनी चाहिए, इसमें बिल्कुल भी गंदगी नहीं होनी चाहिए। तो ये देखिए, तीन बार मैंने इसको पानी में से निकाल लिया है। अब इसमें साफ़ पानी भर देंगे। अब एक बर्तन में चार गिलास पानी डालेंगे और इसे बॉईल होने देंगे। तो एक चम्मच मैंने इसमें नमक डाल दिया। नमक मैंने पानी में ही डाल दिया है, आपको अलग से नमक डालने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर पानी में नमक डालते हैं इस तरह से तो फ्लेवर अच्छा आता है। पानी को बिल्कुल बॉईल होने देंगे और गैस को बंद करेंगे और इसमें हम सारे चिप्स डाल देंगे। अब इसे एक प्लेट से ढक देंगे और 10 मिनट तक के लिए इसे इसी में पकने देंगे। तो इसको बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। 10 मिनट बाद देखिए इस तरह से ये सॉफ्ट हो जाएंगे। तो अब हमारे चिप्स बिल्कुल अच्छे से पक गए हैं। तो अब हम इन्हें एक कपड़े पर निकालेंगे। तो बिल्कुल साफ़ और धुला हुआ कपड़ा लेंगे और एक एक करके सारे स्लाइस को इस पर डालेंगे। अब इस तरह से कपड़े से इसको पोंछते जाएंगे। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। आप चाहें तो 10 मिनट तक के लिए पंखा चला सकते हैं, जिससे इसका पानी बिल्कुल सूख जाएगा। चिप्स हमारे अच्छे से सूख जाएंगे तब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए तेल जो हमारा बिल्कुल गर्म होना चाहिए। गैस की फ्लेम को हाई पर रखेंगे और एक एक करके इसमें स्लाइस डालते जाएंगे। और सारी स्लाइस इसमें डालने के बाद हम गैस को बिल्कुल लो पर कर देंगे और लो फ्लेम पर ही इसको हम फ्राई करेंगे। लो फ्लेम पर हम इसलिए इसे फ्राई करेंगे ताकि ये कुरकुरे हो जाएं। अब बहुत जल्दी ये बनकर तैयार हो जाते हैं। ये देखिए चिप्स हमारे फ्राई हो गए हैं। अब इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे और अब बाकी के चिप्स भी हम थोड़े-थोड़े करके फ्राई करते जाएंगे। बस इसमें एक बात का ध्यान ज़रूर रखें कि जब शुरू में आप फ्राई करें चिप्स को तो गैस का फ्लेम हाई होना चाहिए और उसके बाद तुरंत ही लो कर देंगे। इससे चिप्स बहुत ही कुरकुरे बनते हैं और सफ़ेद बनते हैं। तो अब सारे चिप्स मैंने तैयार कर लिए और ये देखिए बहुत ही कुरकुरे बने हैं। इसकी आवाज़ भी आप सुन सकते हैं।
और अब एक चिप्स मैं आपको हाथ से भी तोड़ के दिखाऊँगी और इसकी आवाज़ सुनिए, बहुत ही कुरकुरे। तो देख सकते हैं आप कितने कुरकुरे चिप्स बन के तैयार हुए हैं, वो भी बिल्कुल इंस्टेंट। तो जो लोग फ्लैट में रहते हैं और उनके घर में धूप नहीं आती तो उन्हें टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इस तरह से घर में ही Instant Potato Chips तैयार कर सकते हैं। इन्हें धूप में सुखाने की भी ज़रूरत नहीं है और ना ही उबालने की ज़रूरत है। बहुत ही झटपट से ये पाँच मिनट में तैयार हो जाते हैं। तो अब ना तो धूप की टेंशन लें और ना ही बाज़ार से चिप्स लाएँ। घर पर ही कम आलू में भी ढेर सारे चिप्स बनाएं। तो इंस्टेंट चिप्स आप ज़रूर बनाएं और मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें।